नमस्कार बच्चों, आज हम वेबसाइक अध्यान के पहली पुस्तक का चौथा अध्याय का दूसरा भाग देखने जा रहे हैं हमारे अध्याय का नाम है नियोजन बच्चों इसके पहले भाग में हमने नियोजन का अर्थ जाना, इसकी विशिष्टाओं को समझा वह महत्वव सीमाओं को भी जाना, हमने यह देखा कि नियोजन किसी भी व्यवसाए और उसके प्रबंधन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्रिया मानी जाती है आज हम यह देखेंगे कि नियोजन किस प्रकार किया जाता है अर्थात योजनाय किस प्रकार बनाई जाती है नियोजन की अपने आप में एक लंबी प्रक्रिया है योजनाय बनाना जितना देखने वह सुनने में आसान लगता है वास्तव में किसी वेवसाय के अंदर यह उतनी सरल प्रक्रिया नहीं होती योजनाय बनाने के लिए खास करके प्रभावी योजनाय बनाने के लिए प्रबंदकों को कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है या कई चरणों से गुजरना पड़ता है आएए एक एक करके नियोजन या योजना बनाने की प्रक्रिया में आने वाले विभिन्य चरणों पर चरचा करें बच्चों सबसे पहला वा सबसे महत्वपूर्ण है उत देश्यों का निर्धारण यानि जब हम योजना बनाते हैं तो सबसे पहले चीज हम यही करते हैं कि हमारा लक्ष क्या है हम क्या प्राप्त करना चाहते हैं बच्चो इसे हम विवसाय को छोड़ दें यदि तो आपके सिक्षा के छेत्र में भी हम इसका उधारन ले सकते हैं आप विद्यार्थियों को यदि अपनी अंतिम परिक्षा या फाइनल परिक्षा में एक लक्ष निवधारित करना है तो उसको करने के बाद ही आप यह सोच पाएंगे कि आपको उसके लिए कितना पढ़ना है यदि आपका लक्ष है 90 प्रतिशत से जादा अंक हासिल करना तो आप उसके अनुसार मेहनत करेंगे योजनाय बनाएंगे यदि आपका लक्ष है मानली जी 80 प्रतिशत या 70 प्रतिशत के आसपास अंक प्राप्त करना तो आप उसके हिसाब से अपने पढ़ाई को समय देंगे ठीक उसी प्रकार वेवसायों में भी जब तक लक्ष निर्धारित नहीं होगा तब तक उन लक्षों के प्राप्ती के लिए हमें क्या करना है किस प्रकार की योजनाएं चाहिए यह भी निर्धारित करना मुश्किल है इसी लिए योजनाओं में सबसे पहला चरणिया होता है कि हमें अपने लक्ष निर्धारित करने होते है बच्चों ये लक्ष या उदेशिक कई तरह के हो सकते है जैसे कि हम हो सकता है या चाहें कि हमारे व्यवसाय का बाजार में हिस्सा मालीजे 5 प्रतिशस से 10 बहो जाए 15 हो जाए या बढ़ जाए हो सकता है हम अपने वस्तू के उत्पादन में लगने वारी लागत को कम करने का लक्ष रखे हो सकता है हमारे लक्ष यह हो कि जितने कर्मचारी हमारे व्यवसाय हमारी कमपनी को हर साल छोड़ कर जाते हैं हम उस संख्या में कमी लेकर आए हो सकता है हम अपनी फैक्टरी में होने वाले हर्तालों या कर्मचारीों से होने वाले अन्य समस्याओं के संख्या में कमी लाना चाहे हो सकता है हम अपने वस्तूओं के उत्पादन के संख्या को बढ़ाने का लक्ष रखे या बिक्री के सं उदेश नेधारित करता है बच्चों पहला चरण जब पूरा हो जाए यानि जब हमारे पास एक लक्ष आ जाए कि हम भविश्य में इतने समय में इस चीज को प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके बाद हमारा दूसरा चरण होता है आधार विक्सित करना आधार या माननिताएं भविश्य में आने वाली परिस्थितियों के अनुमान होते हैं इनकारत होता है कि हम भविश्य में होने वाली परिस्थितियों के बारे में पहले से सोचें वह एक अनुमान विक्सित करें आधार विक्सित करें कि यदि हमारा ये लक्ष है और उसे हम इतने समय में प्राप्त करना चाहते हैं, तो हो सकता है इस पूरी समय अबधी में ये ये घटनाएं घटित हो सकती हैं. कुछ ऐसी परिस्थितिया उत्पन हो सकती हैं, जनका हमारे विवसाय या लक्ष पर प्रभाव पड़ सकता है. उन घटनाओं या उन परिस्थितियों के बारे में हम पहले से सोच कर रखना चाहेंगे, ताकि हम उनके लिए तैयारिया कर सकें. हम उनके लिए तैयार रह सकें ताकि हमें एकदम से कोई जोखिम न उठाना पड़ जाये. तो इस प्रकार भविश्य के कुछ आधार हम विक्सित करते हैं, जो कि नियोजिन की प्रक्रिया का दूसरा चरण कहलाते हैं. इसके बाद तीसरा चरण है कार्य वाही की वैकल्पिक विधियों को पहचानना. बच्चो अब हमें पता है कि आने वाली समय में क्या परिस्थितियां होंगी, वो इन परिस्थितियों से होते हुए जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमें किस लक्षि तक पहुँचना है. अब हम क्या करेंगे? तीसरे चरण में हम कई विधियों के बारे में सोचेंगे कि उस लक्षि की प्राप्ती के लिए हमारे पास क्या विधियां हो सकती है. बच्चों माल नेते हैं एक उधारन के तहट कि हमारा उदेश्य है अपनी विक्री को, अपनी वस्तू यात्पाद की विक्री को बढ़ाना. उसके लिए हमने एक नियत लक्ष रखा, कि यदि हम वार्षिक रूप से एक लाख इकाईयों की विक्री करते थे, तो अब हम अपने लक्षे को एक लाख से बढ़ा कर डेड़ लाख इकाईयों का रख रहे हैं. तो हमने लक्ष तो निधारित किया, कि हमें डेड़ लाख इकाईयों की विक्री करनी है, हमने उसके कुछ आधार विक्सित कर लिए, अब इस तीसरे चरण में हम यह सोचेंगे, हम पहचान करेंगे कि वह लक्षे कैसे प्राप्थ होगा. माल लीजिए, विक्री बढ़ाने का यह लक्ष दो या तीन तरीकों से प्राप्थ हो सकता है. पहला, किसी प्रकार की छूट की योजना लोग अपने ग्रहकों के लिए चलाना, जैसे कि कोई डिसकाउंट स्कीम वगेरा. दूसरा, अधिक सेल्समैन रखके अपनी विक्री को बढ़ावा देना. तीसरा, अपने उत्पाद की कीमत को कम कर देना. माल लेते हैं, यह तीन विकल्प हमारे सामने हैं, हमने इनकी पहचान कर लिए. इस तरह इन विकल्पों की पहचान करना नियोजन का तीसरा चरण हो जाता है. तीसरे चरण में विकल्प पहचान लेने के बाद, चौथे चरण में हम इन विकल्पों का मुल्यांकन करेंगे. मुल्यांकन का अर्थ है कि हम इन में से हर एक विकल्प के बारे में यहां देखेंगे कि यदि इस विकल्प को अपनाया जाता है तो इससे क्या लाब होंगे वा इसमें क्या लागतें आ सकती हैं जैसे माल लीजिए यदि हमने विक्री बढ़ाने के लिए दूसरे कारे विधी का मुल्यांकन करना शुरू किया हमने देखा कि यदि हम सेल्समैन रखते हैं तो वो घर घर जाकर सामान बेच सकते हैं हो सकता है हमारी विक्री बढ़े लेकिन वहीं इन लोगों को या करमचारियों को रखना उसमें लागत आएगी उनका प्रिशिक्षन देना उनकी वेतन को देना इन सब में लागते हैं तो यह उसकी कुछ लागते हो गई वह उसका फायदा हो गया कि वो घर घर जाकर सामान बेच सकते हैं यदि हम कीमत कम करें तो हमारा लाब घर जाएगा हो सकता है विकरी बढ़ जाए तो इस प्रकार हर एक विधी के अंदर आने वाले सकारात्मक वा नकारात्मक परिणामों के बारे में हम सोचेंगे चर्चा करेंगे और उनके आधार पर मुल्यांकन करेंगे मुल्यांकन करने के बाद अगले चरण में हमें चुनाव करना है कि अब इन में से कौन सा विकल्प लेकर हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो क्यूंकि पिछले चरण में हमने इन विधियों के सकारात्मक वा नकारात्मक पहलों को देखा, लाब हुआ लागतों को देखा होगा, अब हम चुनाव इस आधार पर करेंगे कि जो विधिया, जो विकल्प कम से कम लागत या सबसे कम लागत में सबसे अधिक लाब हमें दे जाए वो सर्व्ष्रेष्ट विदी हुई उस विदी को हम चुन लेंगे इस प्रकार पांचमें चरण में हमारे एक विकल्प का चुनाव हो जाएगा अब विकल्प चुन लिया माल लिजी हमने निधरित किया कि हम सेल्समेन को ही रखना चाते हैं अब हमें लागू करना है उन्हें अगले चरण में इस विकल्प को इससे जुड़े हुए क्रियाओं को लागू करना है हमें लोगों को नौकरी पर रखना होगा, हमें हो सकता है किसी समाचार पत्रिया किसी जगह पर प्रचार करना पड़े कि हमें इस प्रकार सेल्समेन चाहिए, हम उनको रखेंगे, उनका साक्षात कार लेंगे पहले तो फिर रखेंगे उनका प्रिसिछन करेंगे फिर उनको हम सेल्समेन के कारे में लगाएंगे वो अपना कारें चालू करेंगे जिससे हमें विक्री प्राप्त होगे तो जो भी विकल्प या योजना हमने चुनी उसको लागू करना है उसको लागू करने में बच्चों आपको धयान रखना है, इस बात को कि जब इस चरण में हम आते हैं, तो यहां पर प्रबंधन की अन्यक्रियाय शामिल हो जाती है, नए कर्मचारियों को रखना हो या एक धाचा तयार करना हो काम का या कर्मचारियों से काम करवाने के लिए उन्हें निर्देश देना हो इस तरह के जो अन्य कार्य एक प्रबंधक को करने होते हैं जो कि आप आने वाले अध्यायों में पढ़ेंगे वो तब अस्तित्व में आते हैं जब हम अपनी योजनाओं को लागू करने जाते हैं अर्थात योजनाओं को लागू करने के लिए एक प्रबंदों को अन्य कई कारे करने पड़ते हैं उनकी सहायता से वो निर्धारित योजना या विकल्प को लागू करता है अब एक बार आपकी योजना लागू या क्रियानवित हो जाए, वो काम में चल रही है इसके बाद आपको अन्तिम चरण के रूप में अनुवर्तन करना होता है अनुवर्तन का अर्थ है कि समय समय पर आपको देखते ही रहना है, चक करते ही रहना है कि जो योजना आपने बनाई, जो कारे आपने उसके लिए चालू करवाए, क्या वो योजना के अनुसार और लक्षे के अनुसार हो रहे हैं कि नहीं क्या कोई कम्या है, क्या आप अपने लक्षियों के तरफ समय पर सही तरीके से बढ़ रहे हैं यदी नहीं तो क्या कम्या आ रही है कैसे उनको ठीक क्या जाए ताकि समय पर लक्षियों की ठीक प्रकार प्राप्ति हो इसे ही अनुवर्तन कहा जाता है आप बार-बार देखेंगे समय समय पर एक निश्यत अंतराल पर चेक करेंगे कि आप अपने अंतिम लक्षए की तरफ ठीक से बढ़ रहे हैं कि नहीं आपकी योजनाएं ठीक से क्रियानवित हो रही है कि नहीं तो बच्चों यह हमारी नियोजन की प्रक्रिया के साथ चरण थे पहला वो देश्यों का निर्धारण दूसरा भविश्य से जुड़ेवे आधारों का विक्सित करना तीसरा कार्यव को लागू करना हुआ समय समय पर उनका अनुवर्तन करना तो आपने देखा कि कैसे नियोजन एक बड़ी विस्तरित प्रक्रिया है एक चरण या कदम महत्वपूर्ण है सही तरह से किया गया नियोजन ही काम आता है वरना कई विवसाई कई प्रबंधक योजनाएं तो खू क्या होता है बच्चो योजनाएं जब बनती हैं तो योजनाएं कई तरह की हो सकती है अलग-अलग तरह की योजनाओं को हम मुखे तहर दो श्रेणियों या वर्गों में बाटते हैं इस प्रकार हमारे पास योजनाओं के दो प्रकार निकल के आते हैं आईए अब उन पर चर्चा करते हैं बच्चो पहले प्रकार की योजना होती है एकल प्रियोग योजना यारी कुछ योजनाओं ऐसी होती है जो केवल एक बार ही प्रियोग की जाती है इन्हें किसी विशेश घटना या प्रियोजना हेतू विक्षित किया जाता है यह ऐसी योजनाओं होती है जिनका एक बार उप्योग हो जाने के बाद दुबारा इने बिलकुल उसी प्रकार उप्योग नहीं किया जाता है इनका उदेश्य केवल किसी एक विशेश योजना, परियोजना, प्रोजेक्ट, किसी विशेशकारी करम आदी से जुड़े हुए लक्षियों के प्राप्ति के लिए बनाया जाता है एक बर वो प्राप्त हो जाये फिर इन योजनाओं को निरस्ट कर दिया जाता है दोबारा फिर इनको नहीं उप्योग किया जाता है फिर नई योजनाओं बनाई जाती है ऐसी क्रियाविधी भविश्य में दोहराई नहीं जाती अर्थात ये अनावृत परिस्थतियों हेतू होती है यानि ऐसी परिस्थितियां जो बार बार नहीं आएंगी हम उनके लिए इन योजनाओं को बनाते हैं इन योजनाओं के अंदर मुख्यत तीन प्रकार की योजनाएं आती हैं बजट, कारिकरम वो परियोजनाएं बच्यों बजट शब्द अपने कई बार सुना होगा बजट हम अपने खर्चों अपने आमदनी या कई बार अपने समय का भी बनाते हैं एक व्यवसाय अपने वर्ष का बजट बनाते हैं वह बजट इस वर्ष के लिए ही होगा अगले वर्ष हम वही बिल्कुल एक जैसा बजट तो उपयोग नहीं कर सकते आपको पता होगा सरकारें भी बजट बनाती हैं हर वर्ष बजट बनता है बजट कोई ऐसी योजना नहीं है जो एक बार बना हर कारिक्रम अपने आप में अलग है उसकी योजना भी अलग है यदि एक कारिक्रम आज चल रहा है तो वैसा बिल्कुल एक जैसा कारिक्रम दुबारा नहीं होगा तो हर कारीकरम की तैयारी अलग तरीके से होती है यदि आप किसी ऐसे ही कंपनी में कारी करते हैं जो कई कारीकरमों या इवेंट आदी को आयोजित करते हैं तो आप जानते होंगे कि हर कारीकरम या हर ऐसा जो प्रयोजन है वह अपने आप में अलग होता है उधारण के लिए आप कई बार टीवी पर देखते होंगे, फिल्मों में या बॉलीवुड में कई तरह के पुरसकार कारिक्रम आपको देखने को मिलते हैं क्या हर साल या कारिक्रम बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं आपको? नहीं हर साल उनकी रूप रेखा, उनका जो एक पूरा विस्तरित रूप से जो उनकी योजनाई बनाई जाती है, वो अलग होती है तो कारिक्रम दर कारिक्रम योजनाई अलग बनानी पड़ती है बजट हो या कारिकरम हो या परीयोजनाय हो ये अपनी विशेश उद्देश या विशेश समय अब्धी के लिए बनाने के बाद फिर इनको दुबारा उपयोग नहीं किया जाता है इसलिए इने हम एकल प्रियोग योजनाय कहतے हैं इसी प्रकार कुछ योजनाई होती हैं जन्म स्थाई योजनाई कहते हैं एक स्थाई योजना एक निश्चित समय अबधीक के दौरान नियमित रूप से घटित होने वाली क्रियाओं में प्रियोक की जाती है इसे या सुनिश्चित करने के लिए बनाया जाता है कि एक संगठन के आंतरिक प्रचालन को भली प्रकार से ठीक प्रकार से चलाया जाए एक संगठन में ऐसी गतिविध्या जो बार-बार होती है वो ठीक तरीके से हो इसके लिए एक बार योजना बनाकर उसे सुनिश्चित कर दिया जाता है ताकि उससे जुड़ेवे लोग उसको एक दिशा निर्देश के रूप में लेकर बार-बार जब वो उसी प्रकार का कारे करें तो वहाँ उपयोग कर सकें जिससे किसी प्रकार की समस्या या विदमना उत्पन ना हो ऐसी योजना मुख्य रूप से निर्णे लेने में कारे कुशलता को बढ़ाती है क्योंकि हमने योजना को बना दिया अब वही परिस्थिती जब भार-बार हमारे सामने उत्पन होगी तो हम उस परिस्थिती में पहले से निर्धारित योजना के अनुसार निर्णे ले सकते हैं तो हमारे निर्णे जादा कुशल या बहतर माने जाते हैं ये योजनाय सामाननेता एक बार विक्सित की जाती हैं परंतु जरुरत पढ़ने पर इन्हें समय समय पर व्यवसाई की आवशक्ताओं की पूर्ती हेतु उपयोग किया जाता है इनमें थोड़ा संशोधन हो सकता है तो थोड़े संशोधन के साथ इन्हें बार-बार उपयोग किया जा सकता है इस प्रकार की योजनाओं में शामिल होने वाले कुछ मुख्य योजनाई हैं नीतियां, कारिवधियां वा नियम बच्चों नीतियां जो हैं वो किसी भी व्यवसाई के आंतरिक क्रिया कलापों का दिशा निर्देश तै करती हैं हर व्यवसाई या उद्योग या कंपनी में कुछ विस्त्रित नीतियां होती हैं जिने सभी को पालन करना होता है उद्हारण के लिए मान लेते हैं यदि एक व्यवसाई की नीति है कि वह उद्हार अपने सामानों की विक्री नहीं करेगा तो अब चाहे व्यवसाई या उस मान लीजे दुकान में बैठने वाला कोई भी व्यक्ति हो यदि उसके व्यवसाई में यह नीति है कि वह उद्हार विक्री नहीं करेगा तो चाहे कैसी भी परिस्थिति आये जब भी कोई उनसे उद्हार मांगेगा वो उसे नहीं देंगे क्योंकि उनकी यह नीति है कि हम उद्हार विक्री नहीं करते इसी परकार यदि कच्चे माल की प्राप्ति की बात हो उसके लिए हम कैसे सप्लायरों का या पूर्ती करताओं का चैन करेंगे इसके लिए भी नीति बनाई जा सकती है तो ऐसी नीतिया एक बार बार उपयोग की जाती है वो यह हमें दिशा निर्देश कि प्रदान करते हैं इसी प्रकार कार्य विद्यों की यदि बात की जया कार्य विद्य ओक अर्थ होता है किसी विशेश कार्य को करने में आने वाले चरण कौन-कौन-से होंगे किन प्रक्रियाओं से Надर गुजरना होगा माननीजे यदि किसी वेवसाय में नए कर्मचारियों को काम पर रखने की बात है तो उसके अंदर आने वाले चरण क्या-क्या है पहले एक फॉर्म भरना है फिर साक्षातकार होगा या पहले कोई नीती बन जाये एक बार यह प्रक्रिया बन जाये तो हम बार बार फिर इसको उपयोग कर सकते हैं तो ऐसे जो योजनाए या क्रिया कलाप या क्रिया विधिया होती हैं इन्हें बार बार उपयोग बड़ी सरलता से किया जा सकते हैं तो इस प्रकार के योजनाओं को हम स्थाई योजनाए कहते हैं तो बच्चो आज हमने देखा कि यदि हमें नियोजन करना है, यदि हमीं योजना बनानी है तो हमें किन चरणों से गुजरना होगा? इसके पस्चात हमने दो मुख्य प्रकार की योजनाओं के बारे में चर्चा की एक तरफ एकल प्रियोग योजना तो दूसरी तरफ स्थाई योजना जहां एकल प्रियोग योजनाओं में वो योजनाओं आती हैं जो एक बार प्रियोग होने के बाद दुबारा काम में नहीं ली जाती वहीं स्थाई योजनाओं में वो योजनाओं आती हैं जिनने हम थोड़े शंचोधन या कईबर बिना शंचोधन के भी बार-बार उपयोग कर सकते हैं योजनाओं को बनाते वक्त प्रबंदकों को बहुत ध्यान रखना होता है क्योंकि जैसा कि अब आप देख चुके हैं योजनाओं की आधार पर ही आगे आने वाली गतिवे दिया निरधारित की जाती है आप आने वाले अध्यायों में प्रबंदक के आनने कारियों के बारे में पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कैसे योजनाएं बनने के बाद उन्हें किया जाता है तो ऐसे में योजनाएं सटीक होना बहुत जरूरी हो जाता है मैं आशा करता हूँ आपको नियोजन वो योजनाओं के बारे में बताए गई बातें अच्छे से समझ आयोंगे आप इनका महत्व समझ पाए होंगे इस अध्याई के दोनों भागों में इतना ही धन्यवाद झाले आपको एपको जो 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 झाल झाल